हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि I pill या Unwanted72 टैबलेट कब और कितनी लेना सही होती है, क्योंकि कई ऐसे पेशेंट भी होते हैं जो मंथ में दो बार तीन बार भी ले लेते हैं और उन लोगों को सही से नॉलेज नहीं होती है कि इनको कब लेना सही होता है। हम इन टैबलेट्स को लेते क्यों हैं? तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि Unwanted72 या फिर I pill टैबलेट को हम कब यूज़ करते हैं कि जब कोई भी कपल प्रेगनेंसी नहीं चाहता है या अनवांटेड प्रेगनेंसी के डर से आप रिलेशन बना लेते हैं, अनप्रोटेक्टेड सेक्स होता है, तो पेशेंट ये चाहता है कि कहीं प्रेगनेंसी ना हो जाए। प्रेगनेंसी से बचने के लिए या प्रेगनेंसी को प्रिवेंट करने के लिए हम इन दवाइयों का यूज़ कर सकते हैं और इनका कई बार बहुत अच्छा रिजल्ट भी आता है, पेशेंट को कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं। पर कई सारे पेशेंट ऐसे भी होते हैं जिनको ये फेल हो जाती है, काम नहीं करती है, इनको लेने के बावजूद भी प्रेगनेंसी हो जाती है। कई पेशेंट के पीरियड डिले हो जाते हैं, किसी को बार बार ब्लीडिंग होती है, किसी की पीरियड साइकिल इनरेगुलर होते हो जाती है, तो ऐसे कई सारे इनके साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो इनको लेने का सही तरीका क्या होता है कि जब भी सबसे पहले तो आप मंथ में एक चीज़ कैलकुलेट करिए कि आपकी पीरियड साइकिल कितने दिनों की है। पीरियड साइकिल जितने भी दिनों की आ रही है उसमें आप चौदह दिन माइनस करिए, जो भी दिन आते हैं वो आपके ओवुलेशन डेज आ रहे हैं। मान लीजिए अगर आपका रिलेशन ओवुलेशन पीरियड में बन रहा है या अनसेफ डेज में आपके रिलेशन बन रहे हैं, तो उन दिनों के दौरान सिर्फ एक टैबलेट लेने की ज़रूरत होती है, ना कि दो या तीन टैबलेट। कई पेशेंट ऐसा करते हैं, मंथ में अगर थ्री बार उनका रिलेशन हुआ है तो वो तीन बार यूज़ कर लेते हैं, किसी को दो बार रिलेशन बना है तो वो दो बार यूज़ कर लेगा। ये बिल्कुल गलत तरीका है आप लोगों का और इसके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी फिर आगे जा कर के आपको देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये चीज़ ध्यान रखिए कि आपका फर्टाइल विंडो कब है। अगर फर्टाइल विंडो में आप लोग साथ में हैं तो इसको लेने की ज़रूरत है। अगर आप सेफ डेज में साथ में हैं तो आपको ना I pill लेने की ज़रूरत है, ना ही Unwanted72 टैबलेट लेने की ज़रूरत है, क्योंकि अनसेफ डेज में ही ओनली प्रेगनेंसी रुक सकती है। सेफ डेज में ऐसा आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप बिल्कुल घबराइए मत, सिर्फ आपको अपने ओवुलेशन पीरियड की नॉलेज होना है और वो बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं कि आपकी पीरियड अट्ठाईस दिन का है कि तीस दिन का है कि पैंतीस दिन का है। जितने भी दिन आ रहे हैं उसमें आप चौदह दिन माइनस कर दीजिए। कैलकुलेशन के दौरान आता है रिजल्ट, वही आपका ओवुलेशन पीरियड रहेगा।
उसके तीन दिन पहले, तीन दिन बाद तक आपको रिलेशन नहीं बनाना है और अगर उन दिनों में रिलेशन बनता है तब आप इन मेडिसिन्स का यूज़ कर सकते हैं, ना कि कभी भी। कई पेशेंट तो जब रिलेशन बनता है तभी खा लेते हैं, तो ऐसी गलतियां ना करें, यह आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक हो सकता है। आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर कर पाई हूँ या हमने जाना है कि Unwanted72 या I pill को लेने का सही तरीका और सही समय क्या होता है कि जब आप ओवुलेशन पीरियड में अगर संबंध बना रहे हैं तो उसी दौरान प्रेगनेंसी रुकने का चांस सबसे ज़्यादा होता है। तो अगर ओवुलेशन पीरियड में आपके रिलेशन बन रहे हैं तो ओनली आपको एक टैबलेट लेने की ज़रूरत है पूरे मंथ में, ना कि बार-बार लेने की ज़रूरत है।